Hello everyone, welcome to Ram Rana marbles. आज मैं आगरा यूपी के अंदर हूँ जहाँ पे ताजमहल है और मेरे बैक साइड में ताजमहल है। तो इसके अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कि makrana marble से कंप्लीट ताजमहल बना हुआ है। इसके अंदर किस तरीके से इनले वर्क किया गया है, कार्विंग वर्क किया गया है और जो फ्लोरिंग है वह भी makrana marble की ही बनी गई है। तो इसके अंदर कंप्लीट मैं आपको ताजमहल की जो फ्लोरिंग है, इनले वर्क है, कंप्लीट डिटेल मैं आपको देता हूँ। तो आगे तक वीडियो ज़रूर देखिए।
ये आप ताजमहल देख सकते हैं जो काफ़ी प्यारा लगा है और यह makrana marble में बना है। और जो ताजमहल है ये उत्तर प्रदेश के अंदर, India में, आगरा के अंदर ये पूरा ताजमहल है। और ये आप कंप्लीट इसकी देख सकते हैं चारों तरफ जो मीनार है और कंप्लीट जो इसके अंदर फ्लोरिंग के अंदर, इनले वर्क के अंदर, कार्विंग के अंदर और कंप्लीट जो यूज़ में Marble लिया गया है वह makrana marble यूज़ में लिया गया है। और ये जो ताजमहल बना था 1632 में शुरू हुआ था और 1648 के अंदर कंप्लीट ये ताजमहल बना है। आज इसको 350 साल से भी ज़्यादा हो गए हैं। और यह जो ताजमहल है सेम वही इसका जो makrana marble है जैसा लगा था आज भी वैसा ही है। और ये आप देख सकते हैं कि makrana marble के अंदर किस तरीके से कार्विंग वर्क है, इनले वर्क है और फ्लोरिंग के अंदर है। ये जो वाइट है एकदम उस टाइम का वाइट है, आज देखें तो इससे काफ़ी 10 गुना अच्छा वाइट मिल जाता है, बट उस टाइम के हिसाब से यह काफ़ी अच्छा Marble निकला है। और सबसे बड़ी खास बात है कि जब इतना साल निकलने के बाद में भी इसके अंदर कोई ख़राबी नहीं हुई है, ना ही कोई डिफेक्ट हुआ है, जैसे इसको लगाया गया था सेम वैसा ही है। उसके अलावा अंदर के साइड में आप देख सकते हैं जो फूल पत्ती से इनले वर्क होता है वह कंप्लीट इसके ऊपर किया गया है, जो एक अलग ही खूबसूरती निकाल के देता है, काफ़ी अलग ही निखार इसके अंदर आता है। तो makrana white के अंदर आप कार्विंग वर्क भी करवा सकते हैं, इनले वर्क भी करवा सकते हैं एंड आप फ्लोरिंग के अंदर भी यूज़ में ले सकते हैं। ओवरऑल जो सबसे बड़ा बेनिफिट रहता है makrana marble, उस टाइम से उस टाइम पे ये डिसीजन जब कंप्लीट सैंपल रेडी किए गए थे और सबसे बेस्ट सैंपल जब makrana marble का निकला, उसके अंदर अबाउट 90% कैल्शियम है, जिसकी वजह से ये मटेरियल एक बार आपकी कहीं पे भी यूज़ हो गया तो जैसा है लाइफ टू टाइम वैसा ही रहने वाला है। आप ये कंप्लीट शुरू से लेके एंड तक देखते हैं तो आपको ओवरऑल makrana marble की ही एक जो पहचान बनी हुई है, एक ताजमहल से makrana marble की पहचान बनी हुई है। वैसे आपका ताजमहल आप सभी का देखा हुआ होगा और अगर आपने नहीं देखा है तो मैं इस वीडियो के थ्रू आपको ताजमहल की कुछ झलक दिखा रहा हूँ, जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि कंप्लीट फ्लोरिंग एक एक जो Marble यूज़ में लिया गया है makrana marble की, इसके अंदर खास बात आपको देखने को मिलेगी। और वैसे makrana marble को वर्ल्ड हेरिटेज Marble के अंदर इंक्लूड कर लिया गया है और एशिया के अंदर टॉप वन के अंदर makrana marble इंक्लूड किया है। और मैं खुद आगरा ताजमहल जाके कंप्लीट ये क्लिप आपके लिए लेके आया हूँ। ये आप देख सकते हैं कार्विंग वर्क के अंदर फूल पत्ती की डिज़ाइन काफ़ी अच्छी यूज़ में ली गई है। ओवरऑल देख सकते हैं कि इनले वर्क भी है और कार्विंग वर्क भी है, जिससे काफ़ी अच्छी एक गेटअप निकल के सामने आया है। और उसी टाइम से आज भी इसी का शुरुआत चलती हुई आ रही है। आप आज भी देखते हो तो मंदिर, मस्जिद या गुरुद्वारा जहाँ पे भी हो, यह कार्विंग वर्क आपको देखने को मिलेगा या फिर makrana white की फ्लोरिंग और उसके ऊपर इनले वर्क भी आपको देखने को मिलेगा। और यह उस टाइम पे माइंस ज़्यादा डीप नहीं थी, अभी और भी अच्छा मटेरियल निकल के आ रहा है। तो यह हर चीज़ यूज़ करने में और इसकी अच्छी लुकिंग निकल के सामने आती जा रही है। वैसे अभी रिसेंटली मेरे चार से पाँच ऑर्डर चल रहे हैं, जिसके अंदर मेरा कार्विंग वर्क के अंदर मंदिर भी रेडी हो रहे हैं और उसके अलावा makrana white की फ्लोरिंग के मेरे पास गुरुद्वारा है जहाँ चंडीगढ़ मोहाली के एक दो ऑर्डर भी मेरे पास रनिंग में है। तो इस तरीके से जो makrana white जो क्वालिटी निकलती है तो उसको हर जगह यूज़ में लिया जाता है। उसको आप चाहें तो किसी तरीके से आप कार्विंग वर्क में भी यूज़ में ले सकते हैं या फिर आप इसे इनले वर्क में भी यूज़ में ले सकते हैं। उस टाइम पे भी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो मीनार है, मीनार के ऊपर तक पूरा Marble और उसके साथ में एक डिज़ाइन यूज़ करके कंप्लीट ये लुक दिया गया है। ये जो आप साइज़ देखते हैं ये टू बाई वन की आपको साइजेस देखने को मिलेगी और इसके अंदर राउंड शेप के अंदर पूरा राउंड है, उसके अंदर आप देख सकते हैं कि ये पूरा एक बॉर्डर देके, ब्लैक चारों तरफ बॉर्डर देके पूरा यूज़ में उस टाइम पे किया गया है, तो काफ़ी अच्छा काम है और उस टाइम के हिसाब से काफ़ी ये प्यारा काम आपको देखने को मिल रहा है। ये उस टाइम का कंप्लीट वर्क है और अभी का भी मैं आपको कुछ सैंपल दिखा देता हूँ तो आपको आइडिया हो जाएगा कि उस टाइम में और अब के टाइम में कितना फ़र्क आया है, Marble के अंदर कितना डिफरेंस है और किस तरीके से उस टाइम की और अभी की लुकिंग के अंदर भी फ़र्क है। और सबसे बड़ी ताज्जुब की बात यह है कि उस टाइम पे भी ऐसे कारीगर बैठे थे जिन्होंने इतना अच्छा पूरा काम करके दिया है, इतनी अच्छी पूरा ये इसको निकासी की गई है और बहुत ही खूबसूरत इस ताजमहल को बनाया गया है। तो ओवरऑल इसकी खूबसूरती की बात करते हैं तो ये एक सात अजूबे में से इसी वजह से ताजमहल को भी शामिल किया गया है कि आप ये खुद इसकी कंप्लीट आप ये देख सकते हैं कि ये बहुत ही प्यारा लगता है और इसको दूर से देखते हैं तो काफ़ी अच्छी इसकी लुकिंग है और देखने के बाद में काफ़ी प्यारा लुक इसका निकल के सामने आता है। तो अगर आपको भी कभी makrana marble की रिक्वायरमेंट हो, इसके अंदर जो लगा है मकराना प्योर वाइट लगा हुआ है ताजमहल के अंदर, और वैसे makrana के अंदर माताबर कुमारी, चकडूंगरी, अलबेटा ये सब Marble भी आता है जिसके अंदर लाइनिंग आती है, तो यह भी लगने के बाद में काफ़ी प्यारा लगता है।
ये आप देख सकते हैं यह Makrana प्योर White marble है जो ताजमहल में यूज़ में लिया गया था। और इसके अंदर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से फ्लोरिंग रेडी की जा सकती है एंड इसी तरीके से आप देख सकते हैं फूल पत्ती से कंप्लीट इनले वर्क भी किया जा सकता है। और यह वर्क सबसे बेस्ट वर्क है क्योंकि makrana marble कभी ख़राब नहीं होता। तो यह जो ड्यूरेबिलिटी इसकी रहती है काफ़ी अच्छी इसकी ड्यूरेबिलिटी रहती है। तो ये inlay work, carving work, flooring हर जगह यह सक्सेसफुल है। तो आप अपने घर के लिए भी आप इस तरीके से यूज़ में ले सकते हैं। ओवरऑल ये जो फ्लोरिंग है सबसे बेस्ट फ्लोरिंग है। और आज के टाइम में भी ये सभी काम चल रहे हैं। मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे हर जगह मकराना वाइट के साथ में कार्विंग, इनले वर्क का काम आज भी चल रहा है। तो अगर आपको भी makrana marble की रिक्वायरमेंट हो या उससे रिलेटेड कोई भी वर्क हो तो आप हमारे से कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पे है। तो इसी तरीके से आप हमारे वीडियो देखते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching Ram Rana marbles.